हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग class six chapter three playing with numbers exercise 3.2 में क्वेश्चन सेवन डिस्कस करेंगे। Question seven says give three pairs prime numbers whose difference is two. अभी हमें प्राइम नंबर्स लिखना पड़ेगा। प्राइम नंबर टू एक प्राइम नंबर है। क्यों टू को प्राइम नंबर करके बोलते हैं? क्योंकि टू नंबर का दो ही फैक्टर्स रहती है। ओके, मीन्स टू नंबर जो है ना, एक तो एक टेबल में जाती है वन टू ज़ा टू है, और एक उसी का ही टेबल में जाती है वो टू वन ज़ा टू है। सो टू को दो ही फैक्टर्स रहती है। कौन कौन सा नंबर्स को टू फैक्टर्स रहता है उसको प्राइम नंबर्स करके बोलते हैं। थ्री भी एक प्राइम नंबर है, फाइव प्राइम नंबर है, सेवन प्राइम नंबर है, इलेवन प्राइम नंबर है, थर्टीन प्राइम नंबर है, सेवनटीन प्राइम नंबर है। ओके, अभी ये नंबर्स का डिफरेंस टू आने का है। ऐसा अभी हमें ये प्राइम नंबर्स में पेयर्स बनाने का है। Okay, three minus two is equal to one आती है, five minus three is equal to two आती है। Five minus three means five से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू आती है। ओके, सो अभी एक पेयर हो गया थ्री एंड फाइव का। ओके, इधर एक रिमार्क दिया है, वो रिमार्क भी देखेंगे हम लोग। Two prime numbers whose difference is two are called twin primes. अभी फाइव एंड थ्री दोनों प्राइम नंबर्स हैं, उसका डिफरेंस टू आया, इसलिए फाइव एंड थ्री को ट्विन प्राइम्स करके बोलते हैं। उसका डिफरेंस टू आने का है, ऐसा वाला नंबर्स को ट्विन प्राइम्स करके बोलते हैं। ओके, अभी एक पेयर हमें मिल गया और दो पेयर अभी ढूंढ के निकालने का है। Okay, seven minus five is equal to two आती है। सेवन को फाइव से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू आती है। ओके, सो ये एक पेयर हो गया five and seven. Next thirteen minus eleven subtraction करेंगे तो टू आती है answer. Thirteen minus eleven is equal to two. So ये एक पेयर हो गया इलेवन एंड थर्टीन।
Okay, so 5, 3, 7, 5, 13, 11 ये सबको ट्विन प्राइम्स करके बोलते हैं। ओके, क्योंकि उसका डिफरेंस देखेंगे तो 2 आती है, इसलिए ये नंबर्स को ट्विन प्राइम्स करके बोलते हैं। अभी हमें 2 डिफरेंस का 3 पेयर्स भी मिल गया। Okay, if you are understood this explanation, please like my video and share with your friends. Who are not subscribed to my channel, please subscribe it. Thank you for watching.